Hello everyone, welcome to Knowledge Mall. तो आज की वीडियो में हम लोग टेस्ट लगाएंगे Bihar Daroga SI mains और बीएसएससी इंटर स्तरीय के लिए। साथ ही अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और हो सके तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। क्वेश्चन है पहला कि सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? आंसर है ऑप्शन बी अरविंद पनगड़िया को। सरकार ने नीति आयोग के पूर्व उपाध्यक्ष अरविंद पनगड़िया को सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया है। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह हैं। ब्रिक्स में वर्तमान में कितने देश शामिल हैं? आंसर है ऑप्शन सी दस देश शामिल हैं। ब्रिक्स वर्तमान में दस देशों का समूह बन गया है, जिसमें कि ब्राजील, रूस, चाइना, भारत, दक्षिण अफ्रीका, मिस्र, इथोपिया, ईरान, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात शामिल हैं। डेजर्ट साइक्लोन निम्नलिखित में से किस देश का एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है? आंसर है ऑप्शन डी भारत और संयुक्त अरब अमीरात का। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद मानव के दुर्व्यापार और बंधन मजदूरी पर रोक से संबंधित है? आंसर है ऑप्शन बी अनुच्छेद तेईस का एक। हरित क्रांति का प्रभाव मुख्य रूप से किन किन क्षेत्रों में था? आंसर है ऑप्शन डी पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के क्षेत्र में। हरित क्रांति में देश में खाद्यान्न उत्पादन और खाद्यान्न गहनता दोनों में तीव्र वृद्धि हुई और भारत अनाज उत्पादन के मामले में आत्मनिर्भर हो सका। निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा मानव विकास रिपोर्ट का प्रकाशन किया जाता है? आंसर है ऑप्शन डी संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा। व्यक्ति गणना अनुपात विधि निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? आंसर है ऑप्शन डी निर्धनता रेखा से नीचे के अनुपात से। पादप के किस भाग द्वारा प्रकाश संश्लेषण हेतु वायु से कार्बन डाइऑक्साइड ली जाती है? आंसर है ऑप्शन बी रंध्र द्वारा। पत्ती की सतह में उपस्थित सूक्ष्म रंध्रों द्वारा, जिसे कि स्टोमेटा कहा जाता है, वायु में उपस्थित कार्बन डाइऑक्साइड परिवे, परिवेश करती है और यह रंध्र द्वार कोशिकाओं द्वारा घिरे होते हैं। संदेश स्थानांतरण का कार्य निम्नलिखित में से कौन सी कोशिकाएं करती है?
आंसर है ऑप्शन बी, लंबी शाखान्वित तंत्रिका कोशिका। मानव में अनेक प्रकार की कोशिकाएं होती है जो कार्य और आकृति में भिन्न हो सकती है। संदेश प्राप्त कर उसे स्थानांतरण का कार्य तंत्रिका कोशिकाओं के द्वारा किया जाता है। यह कोशिकाएं आकृति में लंबी और शाखान्वित होती है। भारतीय उपमहाद्वीप में शामिल देश हैं। आंसर है ऑप्शन ए, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल और भूटान। कोपेन ने भारत को कितने जलवायुवीय प्रदेशों में बांटा है? आंसर है ऑप्शन बी, तीन। व्लादिमीर कोपेन ने 1918 में विश्व जलवायु के प्रदेशों में बांटने के क्रम में ही भारत को भी तीन जलवायु प्रदेशों में विभाजित किया, जो इस प्रकार है: शुष्क, अर्धशुष्क तथा अर्ध जलवायु प्रदेश। रेडियो तरंग का वेग कितना होता है? आंसर है option D, three into ten to the power eight metre प्रति सेकेंड। बर्फ का गुप्त उष्मा है। आंसर है ऑप्शन सी, 80 कैलोरी पर ग्राम। कांग्रेस का लखनऊ अधिवेशन कब आयोजित किया गया था? आंसर है ऑप्शन सी, 1916 ईस्वी में, जिसकी अध्यक्षता अंबिका चरण दास ने की थी। हिंदुस्तानी प्रजातंत्र संघ एच आर ए की स्थापना कब हुई थी? आंसर है ऑप्शन ए, 1924 ईस्वी में। निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? आंसर है ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। सारे कथन इसमें दिए गए सत्य हैं कि पृथ्वी की सतह से ऊपर या नीचे जाने पर जी का मान घटता है, छोटी जी का। ध्रुव पर जी का मान अधिकतम होता है, भूमध्य रेखा पर जी का मान न्यूनतम होता है। यदि कोई पिंड समान त्वरण से गतिशील है तो उसका वेग? आंसर है ऑप्शन ए, बढ़ता जाएगा। श्रव्य सीमा से नीचे की आवृत्तियां वाली ध्वनि तरंगें कहलाती है। आंसर है ऑप्शन सी, अपश्रव्य तरंगें। अपश्रव्य तरंगें जो होती है ये 20 हर्ट्ज से कम आवृत्ति वाली तरंगों को ही अपश्रव्य तरंगें कहते हैं। मनुष्य के कान इसे नहीं सुन सकते। इन तरंगों का तरंग दैर्ध्य अधिक होता है। श्रव्य तरंगें जो होती है ऑडिबल वेव्स, ये 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के बीच की आवृत्ति वाली तरंगें हैं, इन्हें श्रव्य तरंगें कहते हैं, जिन्हें कि मनुष्य सुन सकता है। एक होता है पराश्रव्य तरंगें, अल्ट्रासोनिक वेव्स, 20,000 हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति वाले तरंगों को पराश्रव्य तरंगें कहते हैं। ये तरंगें मनुष्य के कान द्वारा नहीं सुनी जा सकती, परंतु कुछ जानवर जैसे कि कुत्ते, बिल्ली, चमगादड़ इत्यादि द्वारा सुना जा सकता है। पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति अधिक परंतु तरंग दैर्ध्य कम होता है। हुक का नियम किससे संबंधित है?
आंसर है ऑप्शन ए, प्रत्यास्था से। निम्नलिखित में से कौन सा तापमापी सीबेक प्रभाव पर आधारित है? आंसर है ऑप्शन बी, ताप युग्म तापमापी। निम्नलिखित में से किसमें सर्वोच्च विशिष्ट ऊष्मा का मान है? आंसर है ऑप्शन सी, जल में। जब पानी जम जाता है तो उसका घनत्व? आंसर है ऑप्शन ए, घटता है या कम हो जाता है। प्रकाश ऐसे माध्यम में गतिमान हो जिसमें धूल एवं अन्य सूक्ष्म कणों की उपस्थिति में प्रकाश सभी दिशाओं में विस्तृत हो, यह परि, यह परिघटना है। आंसर है ऑप्शन डी, प्रकीर्णन के। वह तत्व जिसकी सर्वाधिक आवश्यकता पादपों को प्रोटीन बनाने के लिए होती है। आंसर है option B, nitrogen. Electron volt इकाई है। आंसर है ऑप्शन ए, ऊर्जा की। निम्न पदार्थों में से कौन सा पदार्थ खाने की वस्तुओं की परिरक्षण में प्रयोग होता है? आंसर है ऑप्शन बी, सोडियम बेंजोएट। यकृत एवं मांसपेशियों में ऊर्जा जमा होती है। आंसर है ऑप्शन डी, ग्लाइकोजन के रूप में। विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम क्या है? आंसर है ऑप्शन बी, नियासिन। डीएनए को किसने अंतःपात्र में बनाया? आंसर है ऑप्शन ए, आर्थर कर्नबर्ग ने। गैसों के अणु गति सिद्धांत से गैसों के अणुगति सिद्धांत से किसकी व्याख्या की जा सकती है? आंसर है ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी की, बॉयल के नियम, चार्ल्स के नियम और हुंड के नियम की। फूलों में नर प्रजनन अंग होता है। आंसर है ऑप्शन ए, पुंकेसर। वुड स्पिरिट जाना जाता है। आंसर है ऑप्शन ए, मीथेनॉल के रूप में। किसी वस्तु की अंतिम स्थिति तथा प्रारंभिक स्थिति के बीच की न्यूनतम दूरी को कहते हैं। आंसर है ऑप्शन डी, विस्थापन। मानव शरीर में जैव उत्प्रेरक एवं जैविक नियंत्रण के रूप में कार्य करती है।
आंसर है ऑप्शन सी, प्रोटीन। निम्नलिखित में से किसे श्वेत पर्वत के नाम से भी जाना जाता है? आंसर है ऑप्शन बी, धौलागिरी। धौलागिरी पर्वत उत्तर मध्य हिमालय में हिमालय की पर्वत श्रृंखला का भाग है। इसका नाम दो संस्कृत शब्द से लिया गया है, जिसका अर्थ है श्वेत पर्वत। संसद का वह वित्तीय समिति जिसमें राज्यसभा के सदस्य शामिल नहीं किए जाते हैं। आंसर है ऑप्शन बी, प्राकलन समिति। कार्टाजेना प्रोटोकॉल का संबंध है। आंसर है ऑप्शन सी, जैव सुरक्षा समझौता से। भारत के आर्थिक सर्वेक्षण को तैयार करने तथा प्रकाशित करने का दायित्व होता है। आंसर है ऑप्शन ए, वित्त मंत्रालय का। 124वां संशोधन विधेयक 2019 किससे संबंधित है? आंसर है ऑप्शन बी, आर्थिक आरक्षण से। 124वां संशोधन विधेयक 2019 आर्थिक आरक्षण से संबंधित है। ऊपरी जातियों में आर्थिक रूप से पिछड़े लोगों के लिए सरकारी नौकरी में 10% आरक्षण का प्रावधान और शैक्षणिक संस्थाओं में प्रवेश से संबंधित है। किस संवैधानिक संशोधन के द्वारा पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक स्तर प्राप्त हुआ? आंसर है ऑप्शन ए, तिहत्तरवां संशोधन द्वारा। उन्नीस सौ तिरानवे में संशोधन के तिहत्तरवें संविधान के सॉरी उन्नीस सौ तिरानवे में संविधान के तिहत्तरवें संशोधन द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक मान्यता मिली थी। इसका उद्देश्य था देश की करीब ढाई लाख पंचायतों को अधिक अधिकार प्रदान कर उसे सशक्त बनाना। गौतम बुद्ध वन्य जीव अभ्यारण्य बिहार के किस जिले में स्थित है? आंसर है ऑप्शन बी, गया में। किस देश के सरकारी रिपोर्ट को येलो बुक कहा जाता है? आंसर है ऑप्शन ए, फ्रांस के। डीआरडीओ द्वारा विकसित हेलिना क्या है? आंसर है option B, anti tank guided missile है। भारत में थोक मूल्य सूचकांक के आंकड़े निम्नलिखित में से कौन सा संस्थापन या कार्यालय जारी करता है? आंसर है ऑप्शन बी, वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय। 1927 का बटलर कमेटी का उद्देश्य था। आंसर है ऑप्शन डी, भारत सरकार तथा देसी रियासतों के मध्य संबंधों को सुधारना। महावीर स्वामी का जन्म हुआ था। आंसर है ऑप्शन बी, कुंडग्राम में। महावीर स्वामी का जन्म 540 ईसा पूर्व में कुंडग्राम वैशाली में हुआ था। ऑपरेशन देवी शक्ति का संबंध किससे है?
आंसर है ऑप्शन डी, अफगानिस्तान से भारतीय नागरिकों को निकालने से। अफगानिस्तान में तालिबान के कब्जे के बाद भारत ने अपने नागरिकों को निकालने के लिए ऑपरेशन देवी शक्ति चलाया। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को निम्नलिखित में से किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? आंसर है ऑप्शन ए, बाजार अर्थव्यवस्था के नाम से। कौन से वे दो ग्रह हैं जिनका सौर मंडल के अन्य ग्रहों की तुलना में परिक्रमण विपरीत दिशा में है? आंसर है ऑप्शन सी, शुक्र और यूरेनस यानी कि अरुण का। बहुआयामी गरीबी सूचकांक निम्नलिखित में से कौन सी संस्था जारी करती है? आंसर है ऑप्शन डी, नीति आयोग। तो ये थे आज की वीडियो। आई होप कि वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। धन्यवाद।